Hello Friends, Welcome to My Travel Diary आज हमारा दुबाई में थर्ड डे है और आज हम जा रहे हैं वान डे साइचिंग टू टू आभुधावी दुबाई से आभुधावी हम गए बाई रेंटेड कार और यहां से लगते हैं करीब पौने दो घंटे बाई रोड पहुंचने में और आभुधावी पहुंचने पे सबसे पहले हम गए वहां की ग्रैंड मॉस्क ग्रैंड मॉस्क वन अफ ता बिगेस्ट इन दी वर्ल्ड है और UAE की सबसे बड़ी मॉस्क है इसमें दुनिया भर से लाए गए वाइट मार्बल से इसे बनाया गया है जिसमें इंडिया के मकराना से भी मार्बल लिया गया है इस मॉस्क की चार बड़ी मिनारेट्स हैं जो की चारो कोनों पे हैं और एक बड़ा सेंट्रल हॉल है जिसमें की बिना कॉलम्स के ही इसे बनाया गया है और यहां एक बार में करीब 40,000 लोग प्रेयर कर सकते हैं जगा जगा पे गोल्डन पेंट को यूज किया गया है और यह बहुत ही आलिशान व्यू बनाता है इस मॉस्क की खासियत यह भी है कि यहां जो सेंट्रल हॉल में कार्पिट बिशाया गया है वो सिंगल पीस वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कार्पिट है और यहां अंदर जाने के लिए सबी महिलाओं को बुर्का पहनना जरूरी है तब ही आप इसमें एंटर कर सकते हैं और आलिशानता के मामले में यह मॉस्क कितनी आलिशान है इसका इंदाजाब लगा सकते हैं कि इसमें दुनिया के सेकंड लार्जेस्ट शेंडलियर जो कि किसी भी मॉस्क में है वो इसी मॉस्क में लगाए गये हैं और यह बहुत ही ऐलिगन्ट आर्किटेक्चर से बनी हु मॉस्क है यहाँ पहुँचकर आपको मॉस्क के ग्रैंडियोर का सही इंदाजा होता है ग्रैंड मॉस्क के बाद हम लोग पहुँचे हैं अमिरिट्स पेलिस यह हुआ करता था पहले यहां के शेख का ओफिशल रेजिडन्स जिसे हम प्रेजिदेंशल पैलिस भी कह सकते हैं और फिर इसे convert कर दिया गया एक 5-star hotel में और आज कल ये 5-star hotel है और अब President Palace अलग से अबुधाबी में बनाया गया है जहां यहां के शेख रहते हैं लेकिन ये Emirates Palace भी बहुत ही लेविश ठंक से बनाया गया बिल्डिंग भी है और इसके आस पास बहुत सारा ग्रीन एरिया और वाटर बॉडिज भी हैं Emirates Palace से अब हम पहुँचे हैं लूर म्यूजियम यहां लूर म्यूजियम तो आपने सुनाई होगा जो की ओरिजिनली जो फेमस लूर वर्ल्ड फेमस लूर म्यूजियम है वो है पैरिस में उसी के नाम पे और उनी और्गनाइजर्स द्वारा मैनेज किया जाना वाला ये रूकर में म्यूजियम में जो आर्टीफेक्स, पेंटिंग्स या स्कल्प helfen्चर्स डिस्प्लेट होई हैं उन की हिस्ट्री बहुत जादा पुरानी नहीं हैं क्योंकि अब हुँदावी की ही बहुत जादा पुरानी नहीं है लेकिन फिर भी एइक इंट्रस्टिंग चोटे बच्चों और यंग जनरेशन को जाने में बहुत इंटरस्ट रहता है ये है फरारी वर्ल्ड जी हां अबुदावी के बहुत ही बड़े एरिया में कई एकर्ज में फैला है ये फरारी वर्ल्ड जहां की वर्ल्ड की famous circuit races organized होती है और यहां का track बहुत ही famous है जहां दुनिया के सभी important racing champions race करना चाहते है बाकी लोगों के लिए यहां पे है go karting arena और इस arena में आप भी जाहें तो go karting का मज़ा ले सकते है और यह go karting area है international standard का बाकी जगाओं पे हम देखते हैं go karting के लिए कोई छोटा सा arena बना दिया जाता है लेकिन यहां international size और standard से go karting आप कर सकते हैं last but not the least अब हम पहुँचे हैं presidential palace में यह है वो presidential palace जहां आजकल आबुदाभी के शेख रहते हैं और यह बहुत ही grand style में बनी हुई building है और इसके आसपास बहुत ही बड़ा garden area है चारो तरफ और canal system और water bodies हैं जहां आप periphery of the palace को visit कर सकते हैं और एक feel ले सकते हैं कि अंदर से यह palace कितना grand होगा आज एक grand day travel करके हम लोग वापिस जा रहे हैं अब दुबई जहां से फिर हम वापिस जाएंगे इंडिया के लिए बट यह सफर बहुत ही अच्छा रहा और एक grandeur की feeling जरूर आती है दुबई और आबुदा भी जाएंगे A must visit destination for all of us Thank you for watching